हेलो एवरीवन, आज मैं जो रीडिंग कर रही हूँ ये हमारे Aquarius राशि वालों की रीडिंग होगी। देखते हैं कि 1 दिसंबर से 10 दिसंबर के बीच में कुंभ राशि के लिए क्या मैसेज आता है हमारे टैरो से। सो स्टार्ट करते हैं। Eight of wands, two of pentacles, the star, hermit, four of pentacles, six of wands, three of swords, tower, three of cups. Okay, truth, disconnect and boredom, solitude, victory. Wow, हमारे पास दो अलग डेक से विक्ट्री का कार्ड आया है। किसी चीज़ में कुंभ राशि वालों को जीत मिलेगी। क्या चीज़ है वो आप बेटर जानते हैं, ठीक है। आपको जीत मिलेगी, ये मैं आपको पहले बता देती हूँ। Your commitment is being tested. The fool, the star. Fine. तो जिनकी भी राशि कुंभ है, Aquarius, उनकी लाइफ में मैं देख पा रही हूँ कि किसी तरह की सिचुएशन आपकी लाइफ में है जिसमें आपको तोड़ के रख दिया है। बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, बहुत ज़्यादा आप जगल कर रहे हैं किसी सिचुएशन को लेके, बहुत ज़्यादा आप सोच रहे हैं, आप बैलेंस करना चाहते हैं किसी सिचुएशन को। वो सिचुएशन क्या है, सबकी अपनी अपनी सिचुएशन होती है। कुछ लोग करियर में बैलेंस लाना चाहते हैं, कुछ लोग फाइनेंस में, अपने बिजनेस में बैलेंस लाना चाहते हैं, कुछ लोग अपनी लव रिलेशन को लेके कंफ्यूज्ड हैं, उनको थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से परेशानी है। थर्ड पार्टी सिचुएशन में कुछ भी हो सकता है, उनका करियर, उनका फैमिली प्रॉब्लम, किसी तरह का फैमिली को लेकर वो हो सकता है परेशान हो, या उनकी लाइफ में कोई और हो सकता है जिसकी वजह से वो कंफ्यूज्ड हैं। यहाँ पे कुछ तो ख़त्म हुआ है। कई लोग बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में हैं। Aquarius राशि, क्या चल रहा है?
ऐसी एनर्जी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आपकी लाइफ में आपको किसी तरह का सिचुएशन ऐसा है जिसमें आप बहुत ज़्यादा सैड हैं, आपको लग रहा है सब कुछ ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। जब रात होती है तो सवेरा भी होता है, ठीक है। आपको अपने अंदर हिम्मत रखना है, आगे बढ़ते रहना है। हर सिचुएशन से आप बाहर निकल सकते हैं। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कुछ लोगों की लाइफ में किसी ने धोखा दिया है, किसी तरह का चीटिंग हुआ है, किसी भी एरिया ऑफ फील्ड से। हो सकता है जॉब में किसी लोगों की जॉब गई हो, या किसी ने आपके स्टाफ में, आपके फ्रेंड सर्कल में आपको धोखा दिया हो, आपको बैक स्टेप किया हो। यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन भी मुझे लग रही है अगर लव रिलेशंस की बात करें तो। यहाँ पे ब्रेकअप हुआ है, कुछ तो ख़त्म हुआ है। आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या ऐसा हुआ है। यहाँ पे बहुत सारे लोग स्पिरिचुअली अवेकन हो रहे हैं। उन्होंने बहुत झेला है, बहुत दुख देखे हैं, बहुत वेट किया है, बहुत इंतज़ार किया है, थक गए हैं इंतज़ार करते करते, लेकिन अब उनकी लाइफ में क्लैरिटी आएगी। आपको अगर किसी ने धोखा दिया है, वो आपसे कम्युनिकेट करेगा, आपको सच्चाई बताएगा। ट्रुथ का कार्ड आया है जो बता रहा है कि आपको सच सुनना, सच बोलना बहुत पसंद है और आपकी लाइफ में सारा विजन आपका क्लियर होगा। आपने आँखों पे पट्टी बांध के जिन पर भी भरोसा किया, उन्होंने आपको बैक स्टेप किया, आपको धोखा दिया, लेकिन अब वो आपको सच्चाई बताएंगे, आपसे कम्युनिकेशन करेंगे, आपको कॉल मैसेज आ सकता है। अगर आप किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं अपनी लाइफ में, हो सकता है जॉब का वेट कर रहे हों, कहीं आपने इंटरव्यू दिया हो, आप उसका इंतज़ार कर रहे हैं रिज़ल्ट का, हो सकता है एक से ज़्यादा जगह इंटरव्यूज़ दिए हों, आपको इंतज़ार है कि कहीं से मैसेज आ जाए, आपको मैसेज आएगा, आपको क्लैरिटी मिलेगी आपके लाइफ में। अगर आपने कोई विश मांगी है भगवान से, अगर आपने कोई प्रे किया है, आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है, विक्ट्री मिलेगी आपको उस सिचुएशन में। कुछ लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा अपने वेल्थ को लेके प्रोटेक्टिव हैं, अपने पार्टनर को लेके प्रोटेक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा केयरिंग नेचर है, पॉजिटिव हैं बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर।
ठीक है, यहाँ पे आपकी लाइफ में किसी तरह का सेलिब्रेशन आने वाला है। आपने अपने लाइफ में बहुत कुछ देखा, झेला, सहा, लेकिन अब वो सिचुएशन से आप बाहर आएंगे। थोड़ा समय ज़रूर लगता है, लेकिन आपको कम्युनिकेशन मिलेगी, किसी तरह का सेलिब्रेशन आपकी लाइफ में आने वाला है। ठीक है, कुछ लोगों को मैं ये भी बता सकती हूँ कि उन्होंने खुद को बहुत ज़्यादा आइसोलेट करके रखा है, बिल्कुल डिस्कनेक्ट कर लिया है खुद को लोगों से। ठीक है, अपने आप को बिल्कुल अकेला सेपरेट करके रखे हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास दो कार्ड्स बता रहे हैं कि आप अपने ऊपर बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं, ना अपने परिवार पर ध्यान दे रहे हैं, ना अपने करियर पे ध्यान दे रहे हैं। आप कहीं खोए हुए हैं, कुछ सोच रहे हैं, स्पिरिचुअली आप भगवान से कुछ मांग रहे हैं। अपने आप को आपने सबसे डिस्कनेक्ट करके रखा हुआ है। आप बाहर नहीं निकलते, फ्रेंड्स से नहीं मिलते, ऐसा यहाँ पे मैं फील कर पा रही हूँ एनर्जीज। लेकिन अगर आपकी लाइफ में कुछ ख़त्म हुआ है, किसी तरह की सिचुएशन, कुछ ब्रेक थ्रू हुआ है आपकी लाइफ में, बड़ा ब्रेक थ्रू जिसकी वजह से आप बुरी तरह से हिल गए हैं, उसके बाद जैसा मैंने कहा, अगर कुछ ख़त्म होता है तो नई शुरुआत भी होती है। आपकी लाइफ में एक न्यू बिगनिंग हो, होगी बहुत जल्द। आप नया स्टार्ट करेंगे, इस सिचुएशन से बाहर निकलेंगे। जिस भी सिचुएशन ने आपको हर्ट किया, आप उस सिचुएशन से बाहर निकलेंगे। आपकी लाइफ में क्लैरिटी आएगी, आपकी विश पूरी होगी, जो भी विश आप भगवान से मांग रहे हैं, और आपको सक्सेस मिलेगा। ठीक है, आपको थोड़ा सा केयरलेस, थोड़ा सा केयर फ्री होने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा सोचना is not good for health. आपके हेल्थ के लिए ये ठीक नहीं है। देखिए यहाँ से मैंने आपको पहले ही दिखाया था, दो अलग डेक से सेम कार्ड आया है हमारे पास, जो कि बता रहा है कि आपको हर सिचुएशन में, जिस सिचुएशन के लिए आप परेशान हैं, जगल कर रहे हैं, उस सिचुएशन में आपको सक्सेस मिलेगी। ठीक है, यहाँ पे द स्टार के दो कार्ड्स आए हैं जो मुझे कंफर्मेशन दे रहे हैं कि आपकी कोई विश पूरी होगी, लाइफ में आपको नया रास्ता मिलेगा, आप शाइन करेंगे लाइक अ स्टार।
आपको सिर्फ और सिर्फ धैर्य रखने की ज़रूरत है। अपने ऊपर कंसंट्रेट कीजिए, थोड़ा सा स्ट्रेंथ जुटाइए और आगे बढ़िए, ठीक है। यहाँ पे है your commitment is being tested. भगवान आपकी परीक्षा ले रहे हैं और आपको उस परीक्षा में सफलता मिलेगी, ठीक है, आपको सक्सेस मिलेगी। सो, हमेशा पॉजिटिव सोचिए, भगवान से पॉजिटिव मैनिफेस्ट कीजिए, लॉ ऑफ अट्रैक्शन यूज़ कीजिए और इस सिचुएशन से बाहर निकलिए। बहुत जल्द आप न्यू स्टार्ट करेंगे, आपको आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग होगी और आपकी लाइफ में कम्युनिकेशन होगा। जिस भी चीज़ का मैसेज का, कॉल का, कम्युनिकेशन का आप इंतज़ार कर रहे हैं वो बहुत जल्द आपकी लाइफ में आएगा और उसके बाद आपकी लाइफ में आएगा सेलिब्रेशन। आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल Tarot With MSingh को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर ये रीडिंग रेजोनेट करती है तो मुझे ज़रूर बताइए। Thank you so much.